हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे प्यारे से चैनल NEET Sarthi पर। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सेशन शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तो लास्ट टाइम हमने क्या डिस्कस किया था, लास्ट टाइम हमने देखे थे न्यूटन्स लॉ। अगर अभी तक नहीं देखे तो जाके वो वीडियो जरूर देख लेना। न्यूटन्स के लॉ को हमने डिफरेंस बताया था कि नाइन्थ टेंथ के लेवल और जब कॉम्पिटिशन लेवल पर हम न्यूटन्स लॉ को पढ़ते हैं तो कैसे वो वर्क करते हैं, क्या बेसिक डिफरेंस आता है। अच्छा, और हमने बेसिक चीज समझा था कि सर इनर्शियल फ्रेम और नॉन इनर्शियल फ्रेम क्या होते हैं, कौन सी कंडीशन में सर वो एप्लीकेबल होते हैं। बट सर वो तो बात होगी थ्योरेटिकल, आज बात करेंगे न्यूमेरिकल के ऊपर, जो कि हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि सर थ्योरी तो आ जाती है बट थ्योरी न्यूमेरिकल पे एप्लीकेबल नहीं हो पाती है। तो चलो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं numerical based on laws of motion या न्यूटन्स के लॉ पर हम बात करते हैं। तो चलो पहला टॉपिक आज का या न्यूमेरिकल सेशन आपका सामने है। आपके सामने ये चार कंडीशंस लिखी हुई हैं और सर सिंपल सी बात कही गई है, राइट डाउन। आपको सर कौन सी कंडीशन लिखनी है, आपको लिखनी है सेकंड इक्वेशन, यानी सेकंड लॉ अप्लाई करना है मोशन का इन चारों कंडीशन के ऊपर। एक बार देख लो अच्छे से, चाहो तो स्क्रीन को पॉज करके, वीडियो को पॉज करके सॉल्व भी कर सकते हो। फिर सॉल्यूशन तो मैं करने वाला ही हूं क्योंकि ये तो यूट्यूब का सेशन है और ये रुकने वाला भी नहीं है। तो चलो, हाँ, कहीं भी कोई डाउट हो तो आगे पीछे कर सकते हो क्योंकि ये फ्रीडम तुम्हें यूट्यूब ने दे रखी है। मेरे बस की होती तो मैं तुम्हारे घर में आ जाता इस कैमरे से निकल के, बट क्या करें, लाइव ही बनाते हैं। चलो आ जाओ जल्दी से। अब यहाँ पे देखो क्या है, पहला केस देखते हैं। अच्छा, बोल रहा है सेकंड लॉ लिखो। सेकंड लॉ जल्दी से यार रिमाइंड कराओ मुझे, रिमाइंड कराओ, मैं भूल रहा हूं, मेरी बुद्धि थोड़ी सी कमजोर हो गई है। क्या था सेकंड लॉ, जाके फर्स्ट लेक्चर में भी देख लेना और यहां पे भी देख लो। सेकंड लॉ था सर, पहला स्टेटमेंट था सेकंड लॉ का कि सर एफ नेट होता है वो इक्वल टू होता है sir change in momentum with respect to time, dp by dt. और सर इसका जो एलोबरेट कंडीशन आई थी वो क्या था sir, F net equal to हमने फाइनल निकाला था मास इनटू एक्सीलरेशन। ये दो कंडीशन हमने वहां पर डिराइव करी थी, ठीक है, हाँ या ना। अब इसी कंडीशन को हमें यहां पर लगाना है। मेनली हम बोले F net equal to M into A आपको अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए थोड़ी जगह वापस से बना लेते हैं क्योंकि ये तो हमने पढ़ रखा है। अब चला जल्दी से देखो पहला वाला केस क्या है। यहाँ पे बोला है कि कोई एम मास का बॉक्स है और इस पर दो फोर्सेस लग रहे हैं, F1 एंड F2। अब मैं आपसे पूछूं दोस्त कि इसमें कौन सा फोर्स बड़ा है, तो आपका आंसर चुटकियों में आ जाना चाहिए। कैसे पता चले सर, आपने F1 और F2 की तो वैल्यू दे ही नहीं रखी, तो हम कैसे पता करें? अरे मेरे दोस्त ध्यान से देखो, ये एम मास का बॉक्स किस डायरेक्शन में एक्सीलरेट कर रहा है, जरा एरो की डायरेक्शन यहां पे मेंशन कर रखी है। तो जिस डायरेक्शन में ये एक्सीलरेट कर रहा होगा उस डायरेक्शन का फोर्स डेफिनेटली लीड कर रहा होगा। यानी कि सर यहां से एक कंडीशन तो क्लियर हो गई कि पहले वाले केस में मैं बोल सकता हूं F1 is greater than F2 है। कैसे पता चला? एक्सीलरेशन की डायरेक्शन गिवन है। अब चलो, यानी कि जो रिजल्टेंट फोर्स इस एम बॉक्स पे लग रहा होगा कितना होगा सर, F1 में से F2 को सब्ट्रैक्ट कर दें तो वो रिजल्टेंट फोर्स लग रहा होगा। तो वापस से इक्वेशन लिख देते हैं, हमें सेकंड लॉ अप्लाई करना है इस वाले बॉक्स के ऊपर। अच्छे से बेसिक से समझा रहा हूं, F net equal to होता है mass into acceleration, mass of object and acceleration of object. अच्छा, एफ नेट कितना है अभी तुमने देखा, F1 माइनस F2 कर देंगे तो मेरा एफ नेट आ जाएगा। तो F1 माइनस F2 equal to कितना सर, मास m है, एक्सीलरेशन a गिवन है, तो एज इट इज लिख दिया। और ये जो इक्वेशन आपने बना दी, this is the second law condition आपने यहां पर लिख दी है फॉर दिस कंडीशन। चलो यहां पे चलते हैं, यहां पे क्या है सर, जल्दी से बनाते हैं इसको, n ना करके m बना दो। चलो अब जल्दी से अप्लाई करके देखो कैसे बनेगा ये क्वेश्चन, कौन बनाएगा, क्या है सर, सिंपल सा क्वेश्चन है। एम मास का बॉक्स है, इस पे एक ही फोर्स लग रहा है, यानी नेट फोर्स एफ है और ए एक्सीलरेशन से मूव कर रहा है, तो इसके लिए तो कहानी सिंपल सी हो गई। F net equal to M है, यानी कि मैं सीधा लिख सकता हूं एफ नेट कितना है, एफ और मास इंटू एक्सीलरेशन। ये मैंने इस पे सेकंड लॉ अप्लाई कर दिया। चलो अब फटाफट से पूछते हैं थर्ड कंडीशन में कैसे अप्लाई करेंगे। बहुत बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, फिर समझेंगे कैसे कैसे ये लेवल इंक्रीज करेगा। हर लेवल पे जाएंगे हम, वेट फोर्स में जाएंगे, टेंशन फोर्स में जाएंगे, ग्रेविटी, सब कुछ अच्छे से समझेंगे, क्या होता है एलिवेटर कंडीशन, क्या होता है शूडो फोर्स, सारी चीजें आएंगी टाइम टू टाइम। चलो अब जल्दी से देखो, एम मास का बॉक्स है, एम मास के बॉक्स पे फाइनली एक्सीलरेशन किधर लग रहा है सर, इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो यानी कि लीड कौन सा फोर्स कर रहा होगा, F1 लीड कर रहा होगा। और कौन सा फोर्स कर रहा है, अरे F2 कोई अपोजिट में नहीं है, F2 भी उसी डायरेक्शन में है। तो नेट फोर्स कितना हो गया इस केस में, जल्दी से मैं पूछूं F net equal to M A मुझे लिखना है, तो क्या हो गया नेट फोर्स। देखो एक्सीलरेशन की डायरेक्शन में दोनों फोर्स हैं, तो दोनों फोर्स इस बार ऐड हो जाएंगे, नेट फोर्स हो जाएगा F1 प्लस F2, ऑब्जेक्ट का मास m ही है, एक्सीलरेशन a ही है, और ये आपकी सेकंड लॉ की कंडीशन अप्लाइड हो चुकी है इस केस में। थर्ड केस देखो, थर्ड केस में क्या है कि कोई m मास का ब्लॉक है, नीचे की तरफ एक्सीलरेट कर रहा है। अब यहां पर एक फोर्स दे रखा है mg, क्या होता है, वेट फोर्स होता है, बट हम ऐसे नहीं मानेंगे, इसे हम अलग से समझेंगे। बट फिलहाल हमने एक मान लिया कि नीचे की तरफ एक वेट फोर्स लग रहा है mg और ऊपर की तरफ दो फोर्स काम कर रहे हैं, कौन कौन से, F और टेंशन फोर्स, यानी कि कोई रस्सी रही होगी, कोई रोप रही होगी भैया, कोई स्ट्रिंग रही होगी जिसके अंदर ये टेंशन फोर्स लग रहा होगा। अब हमें इससे कोई मतलब नहीं, हमें तो ये देखना है कि फाइनली एम बॉक्स किस तरफ जा रहा है, तो यानी कि वो नीचे जा रहा है। कैसे पता चला, एक्सीलरेशन की डायरेक्शन नीचे है, तो कौन लीड कर रहा है, mg लीड कर रहा है, किसके ऊपर, टेंशन और फोर्स जो गिवन है उन दोनों पे लीड कर रहा है। तो यहां पे अगर मैं लिखना चाहूं F net equal to M A, तो कैसे लिखोगे मेरे दोस्त, F net equal to M into A. तो सर एफ नेट कितना होगा, ध्यान से देखो, फाइनली mg लीड कर रहा है तो मैं बोलूंगा mg माइनस का कितना सर, दोनों फोर्स जो ऊपर लग रहे हैं उनको ऐड कर दो, T प्लस F। ये क्या निकल के आया, ये अभी सिर्फ एफ नेट निकल के आया। इक्वल टू किसके करना है सर, इक्वल टू कर दो मास इंटू एक्सीलरेशन जो कि एज इट इज गिवन है। तो ये जो इक्वेशन बनी mg minus T plus F equal to M into A, that is the what sir, that is second law condition for this condition. चलो।
नेक्स्ट, यहाँ पे वापस से देखो बहुत सारे फोर्सेस लग गए, बहुत सारी चीजें लग गई। ध्यान से, एक एम मैक्स का ब्लॉक है, F two, F three, F one और नीचे की तरफ एक एम जी फोर्स। और अच्छी बात क्या है, एक टेंशन फोर्स ऊपर लग रही है, अच्छी तो क्या पता गिवन है। और फाइनली देखा कि एक्सीलरेशन किधर हो रहा है, finally now this time object ऊपर जा रहा है। अब कैसे इसे सॉल्व करें यार, अभी तक हमने हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन और वर्टिकल डायरेक्शन के फोर्सेस को साथ में नहीं देखा था। पहला क्वेश्चन है जिसमें साथ आ रहा है, तो क्या करें, फाइनली हमें देखना होगा कि ऑब्जेक्ट जा किधर रहा है। तो ऑब्जेक्ट सीधा ऊपर जा रहा है, ना तो टेढ़ा थोड़ा सा इधर तिरछा भी नहीं जा रहा, ना इधर वर्टिकल सॉरी हॉरिजॉन्टल भी नहीं जा रहा, ना आगे जा रहा, ना पीछे जा रहा, ना कहीं टेढ़ा मेढ़ा जा रहा, कुरकुरे का ऐड नहीं हो रहा, टेढ़े मेढ़े कहीं भी नहीं जा रहा, किसी एंगल पे सीधा जा रहा वर्टिकल ऊपर, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, सिर्फ कौन से फोर्स हैं जो काम कर रहे हैं, टी एफ वन और एम जी, ये आपस में कसाकसी कर रहे होंगे, तनातनी कर रहे होंगे, दैट्स वाई ये ऊपर की तरफ लीड कर रहे होंगे। कौन से, T plus F one lead कर रहे होंगे। तो फिर एफ टू एफ थ्री की कहानी क्या है, देखो जरा, दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है, तो हॉरिजॉन्टल क्या डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, क्या मूवमेंट हो रहा है, नहीं हो रहा। इसका मतलब क्या हुआ, एक चीज तो क्लियर हो गई कि sir F two equal to F three है, दोनों बराबर ताकत के हैं, इसलिए सर टग ऑफ वॉर में F two F three balance है एक दूसरे के साथ, इसलिए हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट तो हमें देखने को मिल ही नहीं रहा है। अब हम बात करते हैं वर्टिकल कंडीशन में। अगर मैं वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में अब यहाँ पे इक्वेशन लिखने जाऊं वर्टिकल के केस में, तो क्या होगा सर, इक्वेशन बनेगी F net equal to M into A, vertical के रिस्पेक्ट में लिख रहा हूं, ठीक है ना, यहाँ पे लिख देता हूं वर्टिकल, यानी कि हॉरिजॉन्टल नहीं है, वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में। लीडिंग फोर्स कौन से हैं, T plus F one leading force हो जाएंगे, क्योंकि ऑब्जेक्ट फाइनली ऊपर की तरफ जा रहा है, that is the leading force. Minus कौन सा फोर्स हो जाएगा, वेट फोर्स एम जी। टेंशन मत लो, कैसे आते हैं बात की बात करेंगे, एम जी एम जी सब बताऊंगा अच्छे से, ठीक है। अपैरेंट वेट तक, डेप्थ में एक से फ्री वेटलेसनेस कंडीशन क्या होती है, अपैरेंट डेप्थ क्या होता है, सब अच्छे से बात करेंगे। फिलहाल देखो T plus F one minus M G equal to क्या हो जाएगा सर, एम इंटू ए। तो सर ऑब्जेक्ट का मास एम है, फाइनली ए एक्सेलरेशन से जा रहा है, तो ये वर्टिकल कंडीशन हमने अप्लाई कर दी है। कोई बोलेगा हॉरिजॉन्टल कंडीशन भी अप्लाई करो, क्यों नहीं कर सकते, हॉरिजॉन्टल भी अप्लाई कर देंगे, क्या दिक्कत है यार। हॉरिजॉन्टल के लिए भी तो सर यही कहानी है, F net equal to M A. किसके लिए हो गया सर, हॉरिजॉन्टल के लिए हो गया दोस्त। हॉरिजॉन्टल के लिए क्या होगा सर, अब चेक करो एफ नेट कितना है, कितना है एफ नेट, तो यहां पे सर बोलेंगे एफ नेट तो कितना है सर, चेक करो F two equal to F three हो रहा है, F two equal to F three हो रहा है, तो हम लिख देंगे सर या तो F two minus F three equal to क्या बोले sir, mass into acceleration. Acceleration कितना है, हॉरिजॉन्टल है ही नहीं, है ही नहीं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल, तो ये कितना हो जाएगा सर, जीरो। तो फाइनली इक्वेशन क्या बन जाएगी, F two equal to F three. और यही तो हम कह रहे थे मेरे दोस्त, और जरूर नहीं F two minus F three करें, हम F three minus F two भी लिख सकते हैं। फाइनली ये वाला पार्ट जीरो होगा तो इक्वेशन तो वही आएगी, F two is greater than F two equal to F three. हाँ या ना, सबका ये पार्ट बन गया question, very good very good. चलो अब एक मैं अपनी तरफ से क्वेश्चन फ्रेम कर देता हूं। चलो सपोज करो ये m मास का ब्लॉक है, इस पर एक फोर्स है F1, एक फोर्स है F2, एक फोर्स मैंने लगा दिया F3 और एक फोर्स मैंने लगा दिया F4। सब खुश? बट एक्सीलरेशन थोड़ा यूनिक है। एक्सीलरेशन हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल डिग्री पे है? 45 डिग्री पे लगा हुआ है। अब बताओ सर इक्वेशन कैसे अप्लाई होगी? छोड़ दूं क्या क्वेश्चन, होमवर्क के लिए दे दूं क्या? अरे नहीं नहीं, ऐसा नहीं करूंगा। बोलेंगे सर बेसिक बेसिक तो करा दिए, जो मेन पार्ट आया था वहां अटका दिए, लटका दिए, नहीं लटकाएंगे ना अटकाएंगे। समझो ध्यान से क्या करना है सर, हमें यहां पे देखना होगा ये एक्सीलरेशन एंगल पे लग रहा है, टेढ़े मेढ़े चल रहा है सर, टेढ़े चल रहा है ना। तो अब इसको कैसे करें, मैं कैसे इसे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल के रिस्पेक्ट में लिखूं? तो ध्यान से देखो, ये ए मैग्नीट्यूड हॉरिजॉन्टल प्लेन से 45 डिग्री बना रहा है, तो यानी कि इस डायरेक्शन में इसका जो एक्सीलरेशन होगा, यानी हॉरिजॉन्टल जो एक्सीलरेशन होगा ए एक्स, वो कितना हो जाएगा सर, जल्दी से बता दो, ए कॉस 45, ठीक है। ऐसे ही सिमिलरली वर्टिकल डायरेक्शन में इसका कंपोनेंट कितना हो जाएगा, ए साइन 45। ये कौन सा वाला आ गया सर, ये वर्टिकल कंपोनेंट आ गया। अब बस कुछ नहीं है, आपके पास हॉरिजॉन्टल एक्सीलरेशन और वर्टिकल एक्सीलरेशन दोनों हैं, फोर्सेस लगे हुए हैं, कंडीशंस बना दो। चलो चलो क्वेश्चन को देखते हैं। पहले मैं वर्टिकल के रिस्पेक्ट में लिख दूं, चलो वर्टिकल के रिस्पेक्ट में लिखते हैं। वर्टिकल के रिस्पेक्ट में क्या होगी कहानी, F net equal to mass into acceleration. Net force किधर लग रहा है, देखो वर्टिकल एक्सीलरेशन ऊपर लग रहा है, लीड कौन करेगा, F3, तो हम बोलेंगे F3 minus F4, this is the F net condition. अब मास कितना है, वो तो m ही है, बट एक्सीलरेशन कौन सा होगा, इस बार ए वाई वाला होगा, तो कितना है सर, लिख दो ए साइन 45, और ये तुमने जो अप्लाई कर दिया ये कंडीशन बन गई सर किसकी, ये वर्टिकल के कंडीशन में हो गई। तो हॉरिजॉन्टल के रिस्पेक्ट में भी तो कहानी होनी चाहिए ना मेरे दोस्त, लिख देते हैं हॉरिजॉन्टल के रिस्पेक्ट में। अगर हॉरिजॉन्टल के रेस्पेक्ट में कहानी चाहिए तो ये लो sir, F net equal to कितना, मास इनटू कौन सा एक्सीलरेशन, ए एक्स वाला हॉरिजॉन्टल एक्सीलरेशन। नेट फोर्स कौन सा है कैसे पता चले, देखो फाइनली एक्सीलरेशन किस तरफ है, हॉरिजॉन्टल वाला F1 की डायरेक्शन में, तो लीड कौन कर रहा होगा, F1 कर रहा होगा। तो कहानी क्या बन गई, F1 minus F1 minus F2 equal to mass into A X की वैल्यू कितनी है, चेक करो, ए एक्स की वैल्यू है ए कॉस 45, लिख दो दोस्त ए कॉस 45। अभी बोलो सर कॉस 45 की वैल्यू पुट करो, अरे हलवा समझा है क्या, इतना हल्की बात नहीं करेंगे हम। चलो जल्दी से जल्दी आगे बढ़ते जाओ, ये भी पार्ट आपका क्लियर हो गया। चलो आपको अब सारे लेवल पे हमने अप्लाई करना सिखा दिया, अब आपको लेके आते हैं एक नई कहानी पे। याद करो वो दिन, कौन सा दिन, जब मैंने लेक्चर 1, जब मैं laws of motion का पहला शॉर्ट डेमो बना रहा था, तो उसमें मैंने क्या बोला था, मैंने बोला था कि सर न्यूटन्स के तीनों लॉ हमने बेसिक तरीके से समझ लिए, बट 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 ये अप्लाई कब हो गए, जब ऑब्जर्वर कैसे फ्रेम में बैठा हो, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में बैठा हो।
तो sir non inertial frame of reference में अगर बैठा हो, मतलब क्या सर, इनर्शियल फ्रेम का मतलब क्या है और नॉन इनर्शियल का मतलब क्या है? मतलब यह है कि ऑब्जर्वर का एक्सीलरेशन जीरो, उस पर लगने वाला नेट फोर्स कितना हो, जीरो हो, तो हम उसे बोलेंगे इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस। मगर कोई बंदा किसी ट्रेन में मूव कर रहा है वेरिएशन के साथ स्पीड में, कोई हेलीकॉप्टर में भाग रहा है, रोहित शेट्टी का बजट वाला आदमी हो भैया, बड़े बड़े हेलीकॉप्टर उड़ा रहा हो, कोई कार में चल रहा हो, और फिर वो बोले कि मैं अब न्यूटन अप्लाई, न्यूटन के लॉ अप्लाई करना चाहता हूं, तो फिर ऑब्जर्वर रेस्ट में नहीं है, ऑब्जर्वर रेस्ट में नहीं है, उसका एक्सीलरेशन जीरो नहीं है, उसे बोलेंगे non inertial frame of reference. तो क्या उसको अधिकार नहीं है वो सर न्यूटन के लॉ अप्लाई करे? बिल्कुल है, और कंपटीशन में तो मैक्सिमम वही अप्लाई करेगा अपने अधिकार, क्योंकि बेसिक चीजें तो कौन पूछता है सर, थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी बातें जहां होती है वहीं पे मजा आता है। और इसलिए वहां पर जो हमारा काम करेगा कॉन्सेप्ट कि non inertial frame of reference का बंदा किस तरह से सर न्यूटन्स को लॉ अप्लाई कर सकता है, उसके लिए हमने एक हेल्प बनाया, एक जादू की झप्पी बनाई, वो क्या है सर, शूडो फोर्स। शूडो फोर्स में पी बेटा साइलेंट होता है, क्योंकि काम भी इसका बड़ा साइलेंट है। कैसे काम करता है सर, ध्यान से सुनो। एक इमेजिनरी फोर्स है, कैसा फोर्स है, एक इमेजिनरी फोर्स है, और काम कैसे करेगा उसको पहले समझते हैं। तो देखो यहां पे मैंने कंडीशन बना रखी है, एक एम मास का बॉक्स है, बहुत अच्छी बात है, ए एक्सीलरेशन से ऊपर जा रहा है। अच्छा, mg फोर्स नीचे लगेगा। सपोज मैंने इस एम मास को किसी रस्सी से या किसी स्ट्रिंग से बांध रखा है, तो उस स्ट्रिंग में टेंशन होगा टी, तो फाइनली लीड कौन कर रहा है, टेंशन फोर्स लीड कर रहा है, तो ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा होगा। बट इस पूरी कहानी को, इस पूरी पिक्चर को, इस पूरी फिल्म को कौन देख रहे हैं, दो बंदे देख रहे हैं। एक है मिस्टर kishor sir, यानी कि मैं, बेचारे रेस्ट पर बैठे हुए हैं, काले हो रखे हैं पूरे, है भी ऐसे ही, क्या करें, देखो पहन के भी काले ही आए। और एक ये तुम मंकी, अब बोलोगे सर हमें मंकी बोल दिया, अब चलो बन चुका है तो कह सकते हैं ये तुम नहीं हो, बंदर ही है, ठीक है, तुम नहीं हो, बस खुश रहो। एक मंकी है, ये भी मेरे साथ बैठा था। अब मैं तो रेस्ट पर हूं, बट एक चीज तुमने देखी है कि ये मंकी एक हॉट एयर बैलून लेके आया है और क्या कर रहा है सर, इस बैलून के सहायते से क्या ग्राउंड से ए नॉट एक्सीलरेशन से उड़ रहा है। अब मेरे लिए क्या हो रहा है, एम मास का बॉक्स ए एक्सीलरेशन से जा रहा है और ये बंदर भी ए नॉट एक्सीलरेशन से जा रहा है। मैं भी ये कहानी देख रहा हूं और बंदर भी ये कहानी देख रहा है। तो बात समझ में आ गई कौन इनर्शियल फ्रेम में है, मैं इनर्शियल फ्रेम में हूं क्योंकि मैं रेस्ट में हूं, मगर ये बंदर उड़ता हुआ जा रहा है ए नॉट एक्सीलरेशन से, तो ये रेस्ट में नहीं है, फिर भी ये कहानी देख रहा है। बट ये Newton's law कैसे अप्लाई करेगा और मैं कैसे Newton's law अप्लाई करूंगा, चलो चेक करते हैं। देखो मेरे रिस्पेक्ट में मैं कहानी बोलता हूं क्योंकि मैं इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में बैठा हूं। मैंने बोला एफ नेट इक्वल टू कितना होगा, एम इंटू ए होगा। जरा चेक करो नेट फोर्स कैसे निकालेंगे। तुम्हें पता है कि एक्सीलरेशन ऊपर है तो कौन सा फोर्स लीड करेगा, टी फोर्स लीड करेगा। मुझे पता है तुम कमेंट में यही सब बातें लिख रहे हो। तो क्या होगा ध्यान से, T माइनस एम जी, ये तो सिर्फ नेट फोर्स आया, वेट फोर्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे क्योंकि वेट फोर्स इतना लीड नहीं कर रहा, लीड तो टी कर रहा है। तो ये तो नेट फोर्स आया T minus M G equal to कितना हो जाएगा, ऑब्जेक्ट का मास एम, एक्सीलरेशन ए। तो ये इक्वेशन आ गई T minus M G equal to M A. यानी मैं पूछूं उस स्ट्रिंग में जिसपे ये वेट बंधा हुआ है, ये एम मास का बॉक्स बंधा हुआ है, उस स्ट्रिंग में टेंशन कितनी होगी, वो होगी T equal to M G plus M A. Clear? अब बात करते हैं इस बंदर महाशय के रिस्पेक्ट में। बंदर महाशय किस एक्सीलरेशन से ऊपर चल रहे हैं? ए नॉट एक्सीलरेशन से चल रहे हैं। ऑब्जेक्ट भी ए एक्सीलरेशन से चल रहा है। तो तुमने अक्सर पढ़ा होगा रिलेटिव मोशन। रिलेटिव मोशन क्या है? कोई बंदा पांच किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से भाग रहा है और दूसरा बंदा तीन किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से भाग रहा है। अगर मैं रेस्ट पे बैठा हूं तो मैं दोनों को अलग-अलग रफ्तार से देखूंगा, बट अगर तीन किलोमीटर वाला पांच किलोमीटर वाले को भागते हुए देखेगा तो वो क्या बोलेगा, किस रफ्तार से भाग रहा है? वो बोलेगा तीन मेरा सब्ट्रैक्ट कर दो, मेरे हिसाब से तो दो किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से भाग रहा है, क्योंकि तीन तो वो भी कवर कर रहा है ना दोस्त। तो सेम कहानी यहां पे है। यहां पे अगर मैं बोलूं कि ये ए नॉट से चल रहा है और ये ए से चल रहा है, तो इनके बीच में जो रिलेटिव एक्सीलरेशन होगा उसके बेस पे हमारा एफ नेट की इक्वेशन लगेगी। F net equal to mass into A relative. अब नेट फोर्स तो तुम्हें भी पता है, फाइनली ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है तो लीड कौन करेगा, टी, तो नेट फोर्स तो वही आया T minus M G, but M into A relative लिखना पड़ेगा। अब ए रिलेटिव की वैल्यू कितनी है तुम्हें पता है, ए एक्सीलरेशन से ये भी ऊपर जा रहा है, ए नॉट एक्सीलरेशन से ये भी ऊपर जा रहा है। सपोज करो कि ए एक्सीलरेशन ग्रेटर देन है, सपोज करो, मैं लिख देता हूं, हमने मान लिया, सपोज करो कि ए एक्सीलरेशन ग्रेटर देन है ए नॉट, तो फिर क्या होगा सर, ए रिलेटिव हो जाएगा ए माइनस ए नॉट। तो इस एक्सीलरेशन से देखेगा ये ऑब्जेक्ट तेज जा रहा है, जैसे मैंने बोला पांच से एक चल रहा है और एक तीन से स्पीड से चल रहा है, तो तीन वाले को तो ऐसा लगेगा ना कि दो किलोमीटर पर आवर की स्पीड से एक्स्ट्रा चल रहा है, क्योंकि तीन किलोमीटर तो वो भी कवर कर रहा है ना उस स्पीड को, तो इसलिए यहां पे एक्सीलरेशन हो जाएगा ए माइनस ए नॉट। अब इक्वेशन बना के देखो, सॉल्व करो तो फाइनली टेंशन कितनी निकल के आई, M G plus M A, यहां तक तो सही था, बट ये माइनस का एम ए नॉट एक्स्ट्रा आ गया, यानी कि न्यूटन्स का लॉ अप्लाई नहीं हो पाया। अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स तो ये इक्वेशन होनी चाहिए थी टेंशन की, बट यहां पे ये minus M A naught extra आ रहा है। अब इस माइनस एम ए नॉट का क्या करें, तो शूडो फोर्स अब आपकी हेल्प करेगा। शूडो फोर्स क्या है सर, ध्यान से सुनो। शूडो फोर्स एक इमेजिनरी फोर्स है जिसकी वैल्यू होती है एफ पी, यानी बेचारा पी साइलेंट है बट यहां पे हम उसको अहमियत देंगे। F P equal to M into A naught, मैंने बोला M into A naught, minus क्या है मैं अभी बताऊंगा, माइनस यहां पे शो कर रहा है डायरेक्शन को। फिलहाल देखो एम क्या है, मास ऑफ ऑब्जेक्ट, यानी कौन सा, ये वाला मास जो ये बॉक्स का है। और सर ए नॉट कौन सा एक्सीलरेशन है, डब्बे वाला या मास इस ऑब्जेक्ट का नहीं, उस ऑब्जर्वर का जिसके रिस्पेक्ट में हम ये कहानी लिखने जा रहे हैं। तो ए नॉट एक्सीलरेशन हो गया ऑब्जर्वर का। अब ये जो फोर्स है किस डायरेक्शन में लगेगा, दैट्स व्हाई मैंने माइनस लिखा है यहां पे, in the opposite direction of acceleration of, यहां पे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, ऑब्जर्वर। ऑब्जर्वर जिस एक्सीलरेशन से जा रहा होगा या जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा होगा उसके अपोजिट डायरेक्शन में मुझे ये फोर्स अप्लाई करना है। दैट्स व्हाई मैं यहां पे माइनस साइन दिखा रहा हूं, माइनस को पुटिंग करेंगे। तो चलो अब कहानी में आते हैं।
हमने वापस से देखो अब सूडो फोर्स अप्लाई कर दिया है, दिख रहा होगा ए बार से ऊपर जा रहा था, ए नोट से ये जा रहा था, तो मैंने क्या किया, सूडो फोर्स कितना होता है, मास इनटू एक्सीलरेशन। एक्सीलरेशन कौन सा, ऑब्जर्वर का, मास तो ऑब्जेक्ट का लिया, एक्सीलरेशन ऑब्जर्वर का ले लिया, एम ए नॉट किस डायरेक्शन में अप्लाई किया है, जिस डायरेक्शन में ऑब्जर्वर जा रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई कर दिया है, देखो नीचे की तरफ। अब फाइनल इक्वेशन क्या है, फाइनल इक्वेशन तो वही बनेगी, नेट फोर्स कौन है, लीडिंग फोर्स तो टी है, तो अब इक्वेशन कैसे बनेगी जरा चेक करो। एफ नेट, ये तो हमारा स्टैंडर्ड केस हो गया, ये वाला तो स्टैंडर्ड केस हो गया, T equal to M G plus M A आना चाहिए। अब वापस से हम लिख रहे हैं non inertial frame of reference में, तो जरा चेक करना, F net equal to M A relative. अब एफ नेट कितना हो जाएगा, T minus sum of these force M G plus M A naught. तो यहां पे मैंने लिख दिया T minus M G plus M A naught equal to M A relative. A relative कितना है, A minus A naught put कर दिया। इक्वेशन को सॉल्व करो, क्या बन रहा है, T equal to M G plus M A, ये वाला पार्ट तो आ गया, माइनस का एम ए नॉट, ये तो पहली एरर आ चुका था, बट इस बार सूडो फोर्स लगाने से प्लस एम ए नॉट भी इक्वेशन में आ गया और ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। फाइनली इक्वेशन क्या बन के आ गई, T equal to M G plus M A, यानी रिजल्टेंट वही आ रहा है जो एक रेस्ट में बंदा यानी कि मैं देख रहा था, और इसे बोलते हैं सूडो फोर्स अप्लाई करना। तो आई होप आपको सूडो फोर्स की कहानी अच्छे से समझ में आ गई होगी, आपको न्यूटन के जो सेकंड लॉ है कैसे अप्लाई करने होते हैं यह भी समझ में आ गए होंगे। मुझे लगता है वीडियो भी बहुत जबरदस्त लगा होगा। ये वही स्लाइड है, मैंने कंबाइन करके बनाई है, कोई इसमें अलग नहीं है। तो आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और कमेंट्स में फिर से बता देना कि नेक्स्ट टॉपिक कौन सा चाहिए। जो ज्वलंत मुद्दा होगा उसी को हम शांत करेंगे सबसे पहले, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।